ओम नमः शिवाय। साथियों, आज एक पवित्र वृक्ष की बात करते हैं, जो भारत में भगवान शंकर के मंदिरों में देखने को मिलता है, बिल्व या बेल का वृक्ष। यह वृक्ष शिवद्रुम भी कहलाता है। इसे बेल, अंग्रेजी में golden apple, stone apple, wood apple कहते हैं। यह भारतीय उपमहाद्वीप और South East Asia का मूल निवासी है। बसंत के अंत में इस वृक्ष में नए पत्ते आते हैं और गर्मी में यह अपने हरे भरे पत्तों और फलों से भरा अत्यंत सुंदर दिखता है। इस वृक्ष में 60 डिग्री सेल्सियस से 48 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहने की और salinity टॉलरेंट भी है यह पौधा। तापमान भी ज़्यादा कम सह सकता है, इतनी इस पौधे की क्षमता है। इस पौधे को कुछ तितलियां ज़्यादा पसंद करती हैं। इसके फूल इंसेक्ट्स के, मधुमक्खियों के प्रिय होते हैं। स्वास्थ्य के लिए तो इस पौधे के सभी अंग उपयोगी होते हैं, चाहे पत्ते हों या इसकी छाल, जड़ या फल या बीज, सभी उपयोगी होते हैं। आयुर्वेद की अनेक दवाएं, पुलटिस, मुरब्बा, शरबत इस वृक्ष के पत्तों और फलों से बनते हैं। Sri Lanka में बेल के फूलों की चाय प्रसिद्ध है। इसके पत्ते ऊंटों को चारे में खिलाने से उनकी बीमारियां दूर की जाती हैं। बिल्व की लकड़ी हवन में chandan सी पवित्र मानी जाती है। बिल्व फूलों से अर्क भी बनाया जाता है। प्राचीन काल में जब शीशियां नहीं थी, वैद्य बेल के सूखे फलों को खोखला करके उसमें दवाएं रखते थे। इस पौधे का औषधीय महत्व इतना अधिक है, इसी कारण हमारे पूर्वजों ने इस वृक्ष का धार्मिक महत्व बताया। इसकी पत्तियां त्रिकाल, वर्तमान, भूत, भविष्यत काल की और त्रिदेवों की प्रतीक मानी जाती हैं, ब्रह्मा, Vishnu, महेश।
इस वृक्ष में माँ लक्ष्मी का निवास भी माना जाता है। इस वृक्ष को माँ पार्वती का रूप भी हिंदू धर्म में मानते हैं। शिव पुराण के अनुसार बिल्व का गंध पुष्पादि दीपमाला से पूजन का महत्व बताया है। बिल्व वृक्ष के नीचे शिव भक्त को भोजन कराने से पुण्य प्राप्त होता है। अन्य पूजन सामग्री ना भी मिले तो बिल्व पत्र से पूजन करना ही पर्याप्त माना जाता है। साथियों, सकारात्मक ऊर्जा के प्रतीक इस वृक्ष को ज़रूर लगाएँ और ऐसी ही दिव्य जानकारी के लिए please like, share and subscribe this channel. ओम नमः शिवाय।